चमोली जिले में एक बार फिर मौसम में करबट देखने को मिली है जिसकी बज़े से ठंडक बढ़ चुकी है ठंड बढ़ने के कारण जोने जीबन अर्स्त बैस्त हो चुका है लोग ठंड से बचने के लिए अलाव का सहारा ले रहे हैं जुलाधिकारी हिमान शुक्रार्यानी बताया कि जुलाप्रशासनी सारवजनिक के इस्थानों पर अलाव की बवस्ता की कंबल वितरन प्रशासन के द्वारा की जा रहे हैं रहन बसे रो में भी ठंड से बचने के उचित इंतिजामात किये गए हैं साथ ही आपदा परबंधर विभाग समेत संबंधित विभागों को अलेट मोड पर रहने की हिदायत दी गई है चमोली से संदीब कुमार की रिपॉर्ट आपदा कंट्रोल गूम के सथ से भी जंपस्तर पर लगातार मॉनिटरिंग की जाई है लाव की विभागों को मोरिटरिंग के निर्देश दी है विशेषकर जैसे जो पीड़ोडी है या एनच है वो अपने रोडों की समिक्षा करते रहें अगर कभी बरबारी या ऐसी स्केती में कहीं पर प्रब्लम होती है तो वहां ततकाल और रिस्पांट करें इन साथ में पेजल विभाग को भी जो मुल्बूत विवस्था है वो सुचारू नहीं इसके लिए जनपस्तर से मिर्देश देग रहे हैं और लाटार इसकी मानिटरिंग भी जाए